Hello guys, what's up, this Pankaj and you are watching review artist. So friends, आज हम करने वाले हैं बात होंडा की WRV के बारे में। So let's start the video.
Let's synchronize.
So guys, अब हम आ चुके हैं कार के अंदर और यहाँ पे हम कर रहे हैं इसको ड्राइव। और इसका जो इंजन नॉइस है वो काफ़ी ज़्यादा ऑडिबल हो रही है, बाहर की जो इंजन नॉइस है वो भी अंदर आ रही है। और अगर हम बात करें इसके कंफर्ट की, कार काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल। और साथ में यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी ड्राइवेबिलिटी की, गाड़ी का जो गियर बॉक्स है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट है और स्टीयरिंग व्हील भी काफ़ी ज़्यादा लाइट है। हल्का सा आपको थोड़ा लगेगी शुरू शुरू में थोड़ा हार्ड, पर ठीक है, मैनुअल है। और इसका जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी मिलती है। बस में ये प्रॉब्लम है कि इसका जो ए पिलर है वो काफ़ी ज़्यादा थिक है, जिससे आपको जो सिटी में ड्राइव करने में थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है। और अगर हम बात करें गाड़ी के केबिन की, तो केबिन में आपको जो इंजन है उसकी नॉइज़ महसूस होती है। और अगर हम बात करें इसके माइलेज की, तो यहाँ पे इस कार को अगर आप चलाएंगे तो यहाँ पे आपको 22 का माइलेज मिल जाएगा। और गाड़ी चलाने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और इसके जो गियर्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा लाइट हैं, कि जो शिफ्टिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट शिफ्टिंग है, डिस्टेंस बहुत ज़्यादा कम है गियर्स के बीच में। और गाड़ी में जब अगर बात करें पिकअप की, तो यहाँ पे आपको जो पिकअप मिलता है वो थोड़ा कम मिलता है, जैसे कि as compare to first और सेकंड गियर। जैसे हमारे जो यूज़र है जिसकी ये कार है, उनका अगर हम बात करें रिव्यू की, तो उनका कहना ये है कि इसका जो पिकअप है फर्स्ट गियर और सेकंड गियर में बाकी कार के कंपेरेबल काफ़ी ज़्यादा कम है। और इनको जो इंटीरियर में जो उसको नॉइज़ है इंजन की, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान करती है। तो ये बात सही है कि इसमें इंजन जो नॉइज़ है वो कार में आपको अंदर तक सुनाई देगी। और अगर इस कार को आप आइडल में बैठे हुए हैं और अगर आपका AC on है, तो इसमें AC की जो नॉइज़ है वो भी काफ़ी ज़्यादा आती है अंदर। अभी हमने AC बंद कर रखा है इसलिए कोई नॉइज़ नहीं आ रही है। और अगर हम बात करें इस गाड़ी की सस्पेंशन की और ब्रेकिंग की, तो सस्पेंशन और ब्रेकिंग काफ़ी ज़्यादा कम है और मतलब कोई ज़्यादा लूज़ नहीं है, स्टीफ रखा गया है, जिससे आपको हाईवे पे कुछ अच्छी स्टेबिलिटी मिलती है। साथ में इस कार में आपको मिल जाएगा क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन भी, तो लॉन्ग रन में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी उससे। और साथ में अगर हम बात करें इसमें आपको डेड पेडल भी दिया गया है, जिससे भी आपको हाईवे रन्स में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और इसमें आपको 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स दिया गया है, जिससे आपको अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है सिटी में और हाईवे रन में। और इसमें जो पंच आता है वो शुरू हो जाता है 1800 के आसपास से और 4000 RPM तक आपको अच्छा पंच मिल जाता है, अच्छा पिकअप मिल जाता है। सो गाइस, गाड़ी जो है वो चलाने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और काफ़ी ज़्यादा मैन्यूरेबल है। मतलब आपको कोई ऐसा नहीं है कि आपको चलाने में दिक्कत आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। और इस गाड़ी में आपको जो AC controls है वो आपको मिलेंगे टच, जिससे अच्छी बात भी है कि आपको लुकिंग अच्छी मिलती है। पर इसमें यह है कि अगर आप कार ड्राइव कर रहे हैं तो आपको दिक्कत आती है कि आपका जो हाथ है वो कहीं गलत बटन पर टच ना हो, जिससे आपकी जो ड्राइविंग है उस पर दिक्कत आ सकती है, या फिर आपका जो कंसंट्रेशन है वो ड्राइविंग से हट के आप बटन्स में आ जाता है। सो ये एक छोटी सी प्रॉब्लम आती है। So guys, thank you for watching this video and I hope आपको अच्छा लगा होगा। और don't forget to hit the like button, share, subscribe and thank you for watching this video. Have a good day.